कॉंगरेस सरकार के बदलते ही P.W.D. भाग के दुरुग संभाग से करीब 200 दैनिक वेतन भोगी करमचारियों को अधिकारियों ने काम से दिकाल दिया था जिसके बाद सभी करमचारियों को कई दिक्कतों का सामना करते देखा जा रहा था चतिर्गर राजी दैनिक वेतन भोगी करमचारी संग के बेनर तले सभी करमचारियों ने वेशाही नगर विधायकरी के सेन से मुलाकात कर अपनी समस्याओं से आउगत कराती हुए ग्यापन सौपा था विधायकरी के सेन ने पीड़ेवलोडी युभा के अधिकारियों से चर्चा कर काम से निकाले गए करमचारियों को वापस काम पर रखने देशित किया था जिसके परणाम स्वरूब सभी को काम पर वापस रख लिया गया इसले कर सभी कर्मचाई रविवार को विधाकरे के सेन की निवास लोकांगन पहुंचे और उनका आभार व्यत्त किया देता हूंग सर्फरह कि जसा कर से सम्ग्रेशने लिया जाया कर संदिताए कार सभी कर ड्रहार काम पहुंचे निवात्या कर Sra Necky आज हम विधायत विक्रेश सिंजी के बाद विन्ने आया थे इसलिए बहुत बहुत धन्यवाद देना भी चाहते हैं कि वह जब हमको देर से 200 लोगों को निकाला गया था दूरुग स्पीडवडी दूरुगिस संभाग दूरुगिस से तो उन्होंने दर्श रेस्टाव तो मुलाकात हुई थी उनके बाद पूरन पहल कर उन्होंने जस्त दो दिन बाद हमको वापस नौकरी पर रखाया जो दे तो उसी दिमेदन करना जाते हैं कि उस्त वाप विधानस अखोस्तन उठाए और महोदेजी जी को बोलें कि विधानस अखोस्तन के बाद को दख्या है कि अन्होंने विधायक महोदेजी से मिलने आय थे और सर हम लोग देनी क्वेतन भोई करमचारी संग से प्रदेश तरी क मैं गुलाप चंद यादो कांता ध्यक्षू और हमको सर उम्मीद है पूर में बीजेपी सरकार ने 2008 में प्रदेश में कारवरत समस्ते दैनिक वेतन भोई करमचारी को निम्तिय करन किया था उसी प्रदेश में 40,000 की संख्या में दैनिक वेतन भोगी हैं और हमको उम्मीद ह सर बीजेपी हमारी मांगों को पूरा करेगी और निम्मीति करन के लिए जल सु जल पहल करेगी उम्मीद है कि अब लोकषभा अगामी लोकषभा के पहले हो जाए तो बहुत अच्छा होगा सर और उम्मीद लगा के बैठे में हैं चत्तियर के दैनिक वेतन भोगी करमचार कि हमारी मांग जल सी जल पूरी हो निम्मीति करन के